Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब दोस्तों? अगर आपकी उम्र तो कम है लेकिन आपके चेहरे पे झुर्रियाँ आती है, रिंकल्स आने लग गए हैं, आपके चेहरे की स्किन है जो लूज होने लग गई है, आपकी उम्र तो कम है लेकिन आप ज़्यादा नज़र आते हो। दोस्तों आजकल का जो लाइफ स्टाइल है, आजकल जो हमारा रहन सहन है कुछ ऐसा ही हो गया है, इसलिए हमको समय से पहले ये प्रॉब्लम आ जाती है और समय से पहले हमारे चेहरे पे जो असर होता है वो रिंकल्स का रूप ले लेते हैं, हमारे चेहरे पे झुर्रियाँ आने लगती है, ये सब प्रॉब्लम होने लगती है। तो हम जो घर के जो डी I Y होते हैं, फेस पैक होते हैं, उनका हम यूज करके ये सारी प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। तो आइए चलिए इस रेमेडी को प्रिपेयर कर लेते हैं और इस रेमेडी को देख लेते हैं कैसे बनाना है और क्या मैं यूज ले रही हूँ। तो सबसे पहले आपको लेना है हनी। जी हाँ दोस्तों, आपको हनी लेना है। ये डाबर का है, डाबर का सबसे बेस्ट होता है, आप डाबर का हनी ले सकते हैं, बाकी तो आपके पास जो भी हनी हो आप ले सकते हैं। तो हमको एक चम्मच के करीब हमको हनी ले लेना है। शहद में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो हमारे रिंकल्स को ठीक करता है, हमारे फाइन लाइंस को ठीक करता है और हमारे चेहरे पे जो दाग धब्बे हो जाते हैं उनको भी ठीक करता है। फिर हमको लेना है नींबू। जी हाँ दोस्तों, आपको नींबू लेना है और नींबू में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे रिंकल्स पे बहुत ही अच्छा काम करेगा और हमारे चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हो जाते हैं उनको भी ख़त्म करता है नींबू। नींबू में ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो हमारे स्किन को फेयर करेगा और हमारे स्किन पे जो भी प्रॉब्लम होती है सबको ख़त्म कर देगा धीरे धीरे। तो आप देख सकते हैं मैंने आधा लेमन ले लिया है और आधा लेमन इसमें अच्छे से निचोड़ लेंगे। मैंने अच्छे से इसको निचोड़ लिया है और फिर आप देख सकते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा हो गया है जैसे हम सीरम लगाते हैं, जैसे सीरम टाइप का जैसा होता है वैसा हो गया है ये। तो आप देख सकते हैं ऐसे आप इस रेमेडी को ज़्यादा दिन के लिए भी बना के रख सकते हैं, अगर आप चाहे तो ज़्यादा दिन के लिए भी बना सकते हैं और फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। आप इसको जब भी यूज करें, आपको सुबह में इसको यूज करना है, जब भी आपको यूज करें फ्रिज से निकाल के आप इसको यूज कर सकते हैं। फिर मैं अपने चेहरे पे भी यूज करके दिखा देती हूँ, देख लेते हैं इसका रिजल्ट कैसा मिलता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फेस को क्लीन कर लेना है। अपने फेस पे आपको कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइज़र कुछ भी लगा ना हो और आपका चेहरा बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। तो मैंने चेहरे को अच्छे से साफ कर लिया है, अच्छे से क्लीन कर लेंगे। फिर इस रेमेडी का हम यूज करेंगे।
रेमेडी अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको एक कॉटन लेना है। कॉटन को इस रेमेडी में डीप करना है, फिर आपको चेहरे पे लगाना है। आप चाहे तो अपने हाथ से भी लगा सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हैं। मैं कॉटन के हेल्प से लगाती हूँ। पूरे चेहरे पे आपको अच्छे से अप्लाई कर लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विडी टाइप का है, जैसे कि सीरम होता है वैसा है। तो आपको इसको अच्छे से जैसे फेस पैक हम लगाते हैं वैसे लगाना है, सीरम जैसे नहीं लगाना है। अच्छे से इसको लगा लेंगे। सुबह में आप ऐसा कर सकते हैं, जब भी आपको नहाने से पहले आपको ये करना है, जब भी आपको लगाना है आपको आधा घंटा पहले आपको लगा लेना है और ऐसे ही छोड़ देना है। तो पूरे चेहरे पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। फिर हम इसको थोड़ी से दो मिनट के लिए मसाज दे देंगे। मसाज करेंगे अच्छे से दो मिनट के लिए, ताकि ये हमारे स्किन पे अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। और मसाज करके इसको हम आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे। सो गाइज, आधा घंटा हो गया है, मैंने चेहरा धो लिया है और आप देख सकते हो मेरे चेहरे पे ग्लो जो आया है, तो आप खुद ही देख सकते हैं ग्लो आ गया है चेहरे पे। और फिर मैं अप्लाई करती हूँ एलोवेरा जेल, जो मैं के हर बार करती हूँ। मैं कोई भी रेमेडी अगर यूज करती हूँ या फिर अपना चेहरा धोती हूँ तो मैं एलोवेरा का ज़रूर यूज करती हूँ। फिर चाहे आप अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र, कोई भी क्रीम आप लगाते हो वो लगा सकते हैं। तो मैं सबसे पहले अपने चेहरे पे एलोवेरा जेल यूज करती हूँ, लगाती हूँ और फिर अच्छे से मसाज करती हूँ। सो गाइज, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो के साथ। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक कर दिया करें और चैनल पे नए नए विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी हिट कर ले, ताकि जब भी आगे भविष्य में मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.